तो दोस्तों आज है इलेवेंथ मार्च 2023, मार्केट तो फिलहाल आज बंद है सैटरडे के कारण, बट लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला था, जहां पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया था 17,412 पॉइंट पे लगभग एक परसेंट गिरावट के साथ। अब देखिए सिर्फ यही नहीं, इंडियन मार्केट तो क्लोज हो गया था, बट रात में जब यूएस मार्केट ओपन हुआ वहाँ पे शुरू शुरू में थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी देखने को मिला था, बट आखिर दोस्तों डाउ जोन्स भी देखिए एंड दिया लगभग एक परसेंट गिरावट के साथ और नैस्डैक भी लगभग वन पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। और इसके पीछे जो मेन रीज़न था एसवीबी, मतलब जो सिलिकॉन वैली बैंक जिसके ऊपर, अ, सब कुछ हुआ था, जिस वजह से लास्ट दो दिन से हमें गिरावट देखने को मिला, खास करके यूएस मार्केट के अंदर डाउ जोन्स, नैस्डैक एक एक दिन पे डेढ़ परसेंट दो परसेंट गिर रहा था। खास करके लास्ट डे फ्राइडे के दिन भी हमने देखा इंडियन बैंकिंग स्टॉक काफ़ी हद तक नीचे पहुंच गया था, तो जिस वजह से हमने देखा और एक बार यूएस मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ा सेल ऑफ देखने को मिला। खैर दोस्तों इंडियन मार्केट में तो गिरावट हुआ, यूएस मार्केट में भी गिरावट हुआ और कहीं ना कहीं दोस्तों अदानी ग्रुप ऑफ शेयर्स जो कि लगातार रिकवर हो रहा था, बीच में हमने देखा था जो अदानी की दस, अ, लिस्टेड कंपनी का शेयर है, दस में से दस ही एकदम से पॉजिटिव में क्लोजिंग दे रहा था, कुछ कुछ शेयर में पाँच पाँच परसेंट का अपर सर्किट भी लग रहा था। आखिर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन जो कि बहुत सारे शेयर नेगेटिव में भी क्लोजिंग दिया, जैसे कि अगर हम बात करें एनडीटीवी का शेयर लगभग पाँच परसेंट लोअर सर्किट में क्लोजिंग दिया, अंबुजा सीमेंट की बात करें डेढ़ परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया, विलमार की बात करें यहाँ पे ट्रेंड रिवर्सल हो चुका है जो लगातार अपर सर्किट में चल रहा था, लास्ट डे कहीं ना कहीं दोस्तों ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। कुछ कुछ शेयर ऐसा भी है जैसे कि ट्रांसमिशन हो गया, टोटल गैस हो गया जिसके अंदर पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा था। पावर की बात करें तो लगभग साढ़े चार परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। पोर्ट की बात करें तो यहाँ पे एकदम मार्जिनल क्लोजिंग हुआ, यानी कोई बहुत बड़ा तेजी या गिरावट नहीं। ग्रीन की बात करें यहाँ पे पाँच परसेंट अपर सर्किट में स्टिल क्लोजिंग दिया। एंटरप्राइज की बात करें जो कि सबसे बड़ा कंपनी अदानी ग्रुप का, इसमें ऑलमोस्ट तीन परसेंट के आसपास गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला। एसी सीमेंट की बात करें थोड़ा बहुत हमें कमजोरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिला। खैर दोस्तों अब मंडे के दिन एक बहुत बड़ा सेल ऑफ फिर से अदानी ग्रुप के ऊपर आ सकता है। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन दोस्तों आज सुबह का एकदम लेटेस्ट अपडेट है, मैं आपको दिखा के रखना चाहता हूँ। न्यूज़ का हेडलाइन सबसे पहले आप देख लीजिए, कब का अपडेट, आज सुबह का लगभग छः बजे के आसपास। M S C I E S G rater flagged governance risk at embattled Adani group. तो आपको याद होगा जब हिंडनबर्ग रिसर्च ने अदानी ग्रुप के ऊपर एलिगेशन लाया था, उसके ठीक एक दो हफ्ते बाद हमने देखा था एमएससीआई, इसका बेसिकली बहुत अलग-अलग ग्रुप ऑफ कंपनीज मिल जाएगा, जैसे कि ईएसजी रेटर बेसिकली एक रेटिंग एजेंसी कंपनी है, एमएससीआई का खुद का एक इंडेक्स भी है, उसके साथ साथ इसका जो एसेट मैनेजमेंट कंपनी भी है। तो एमएससीआई ने इसके ऊपर स्टडी कर रहा था, मतलब ये जो अदानी ग्रुप और हिंडनबर्ग रिसर्च के जो कॉन्ट्रोवर्सी हुआ तो इसके ऊपर रिसर्च कर रहा था, और उस रिसर्च का दोस्तों आउटकम कल रात को आउट हुआ और ये न्यूज़ में, मतलब ये सारे जो न्यूज़ ने आज सुबह सुबह इसको पब्लिश किया। तो देखिए यहाँ पे क्या मेंशन किया एमएससीआई ईएसजी ने, तो देखिए MSCI ESG research said on Friday, मतलब ये कल रात का न्यूज़ है, ठीक है। It recently change some of its environmental, social and governance assessment of Adani group entities after Indian conglomerate caught up in a short selling storm in recent week. तो लास्ट हमने देखा एक महीने डेढ़ महीने के अंदर काफ़ी हद तक यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग हुआ था ये सारे, अ, अदानी ग्रुप के शेयर के अंदर। साथ साथ देखिए seven listed Adani group companies Lost over hundred billion dollar in market value combined after Jan 24। तो हमने देखा भी है कि लगभग 100 बिलियन डॉलर से नीचे वैल्यूएशन आ चुका है टोटल सात कंपनी के मिलके। उसके साथ साथ देखिए by Hindenburg research allege the stock manipulation, improper use of tax haven, तो जो जो यहाँ पे बोल सकते हो कि एलिगेशन लाया था। अब देखिए नीचे जो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया ये इसका महत्वपूर्ण बहुत ज़्यादा है। तो देखिए on third March we downgrade our assessment of the Hindenburg related controversy case to moderate from minor. पहले क्या रेटिंग दिया था, माइनर रेटिंग दिया था, इसको अभी चेंज करके मॉडरेट रेटिंग दे दिया। Following new development in the relevant case, MSCI ESG research says on statement on the Reuters. तो बेसिकली ये सारी चीज़ हमें देखने को मिला, बेसिकली और ज़्यादा डाउनग्रेड कर दिया एमएससीआई ईएसजी ने, और कहीं ना कहीं दोस्तों इसका इम्पैक्ट मंडे के दिन जैसे ही ओपन होगा मार्केट तुरंत आपको देखने को मिल सकता है। ये तो दोस्तों सबसे पहला जो खराब न्यूज़ था वो हो गया। दूसरा जो नेगेटिव न्यूज़ ये भी है, देख लीजिए ये न्यूज़ का update, NSE move to more. दो दिन पहले हमने क्या देखा था कि ऑलरेडी दो तीन और जो कि अदानी ग्रुप की शेयर को एएसएम लिस्ट में ऐड किया था। यहाँ पे देखिए NSE move to more Adani stock to stage two long term surveillance frame. तो बेसिकली एएसएम लिस्ट की पहले जो स्टेज वन पे रखा था उसको फिर से स्टेज टू में कर दिया। अब जिनको नहीं मालूम स्टेज एएसएम लिस्ट की जो स्टेज वाइज होता है फोर तक जाता है, तो नीचे जो फोर नंबर स्टेज है वो एकदम लोअर स्टेज है। उसके बाद अगर शेयर ठीक ठाक परफॉर्म करता है या कोई बहुत बड़ा हलचल नहीं होता तो उसको स्टेज थ्री में किया जाता है। उसके बाद हो जाता है आपका स्टेज टू और सबसे पहले होता है स्टेज वन। मतलब कोई भी शेयर को अगर एम एस एम लिस्ट के बाहर जाना होता है तो हमेशा स्टेज वन पे लाना पड़ता है, उसके बाद ही उसको बाहर निकाला जाता है। ठीक सेम टू सेम देखिए अदानी टोटल गैस को पहले स्टेज वन पे रखा था, देखिए पहले स्टेज वन पे रखा था जो कि आज की डेट पे उसका स्टेज टू में कर दिया, बेसिकली इसको डाउनग्रेड किया। अगर स्टेज टू से स्टेज वन पे पहुंच जाता मतलब अपग्रेड किया, उसको बाहर निकल मतलब बहुत जल्दी वो बाहर निकल भी सकता था। बट इस केस में क्या हुआ, स्टेज वन से स्टेज टू कर दिया। और ये देखिए कब से इफेक्टिव हो जाएगा, मंडे से, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे जब बाजार ओपन होगा मंडे के दिन, वहां से ही दोस्तों इफेक्टिव हो जाएगा। साथ साथ देखिए अदानी यहाँ पे हमने देखा एक तो टोटल गैस को किया, दूसरा अदानी ग्रीन को भी सेम टू सेम हमें डाउनग्रेड करता हुआ नजर आया। पहले देखिए स्टेज वन पे रखा था एसएम लिस्ट की और अभी देखिए स्टेज टू में कर दिया। ये भी दोस्तों मंडे से आपको जो कि लागू होता हुआ नजर आ सकता है। तो ये दो बैड न्यूज़ है अदानी ग्रुप की शेयर के ऊपर। एक न्यूट्रल न्यूज़ भी है जो कि लास्ट नाइट में आपको थोड़ा बहुत आभास भी दिया था, आज के डेट पे कुछ और उसके साथ हम एक्स्ट्रा ऐड भी करेंगे। तो देखिए अदान Gautam Adani to sell stake in cement business for 450 million dollar to reduce debt. तो बेसिकली अपने जो कर्जा है, कर्जा को कम करने के लिए यहाँ पे लगभग साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर का स्टेक सेल कर सकता है अंबुजा सीमेंट के शेयर के अंदर। और ये दोस्तों जो बायर्स होगा वो कोई इंटरनेशनल लेंडर्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि Ambuja cement to international lenders, यहाँ पे क्लियर कट मेंशन भी किया, मतलब बायर्स का नाम मेंशन नहीं किया, इंटरनेशनल कोई लेंडर्स हो सकता है, मतलब जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होता है जो इंडिया में इन्वेस्ट करता है वो सारे जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पे परचेस कर सकता है। मतलब जो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे आप देखिए दूसरे जो वेबसाइट है इकोनॉमिक्स टाइम, यहाँ पे ये भी मेंशन किया कि देखिए Which could take place next week possible is the early as Monday. तो मंडे के दिन दोस्तों मोस्ट प्रॉब्ली ये जो सेल ऑफ आपको देखने को मिल सकता है। लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास स्टेक है, मतलब चार से पाँच परसेंट के आसपास स्टेक है अंबुजा सीमेंट का यहाँ पे स्टेक सेल कर सकता है। और इसका जो बायर्स रहेगा वो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे इंटरनेशनल जो लेंडर्स मतलब बेसिकली एफ I हो सकता है। तो कहीं ना कहीं अंबुजा सीमेंट के अंदर एक बहुत बड़ा तेज़ी भी आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी बायर्स यहाँ पे एक्टिव हो चुका है पहले से ही, और यहाँ पे जैसे सेल होगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे शेयर के अंदर एक तेज़ी देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था अदानी ग्रुप के ऊपर। अब दोस्तों हम बात करेंगे सीधा सीधा कि देखिए अगर गिरावट होता है तो कहाँ तक गिर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अंबुजा सीमेंट। तो यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली ऊपर की तरफ मूव करने के चांस है, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था जब लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास स्टेक सेल हुआ था अदानी ग्रुप के टोटल तीन चार शेयर के अंदर, आपको याद होगा वो तीन चार शेयर एकदम से पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, क्योंकि जैसे ही स्टेक सेल हुआ तुरंत उसका बायर्स भी एक्टिव था मार्केट में, उसको ओपन मार्केट के रूट पे ही बाई कर लिया। तो जिस वजह से बेसिकली शेयर के अंदर तेजी होने का चांस है। तो अंबुजा सीमेंट कुछ दिन पहले भी हमने देखा था ऊपर की तरफ लगभग पकड़ लीजिए चार सौ के आसपास पहुंच गया था, थोड़ा रेजिस्टेंस फेस किया। तो हो सकता है कि मोस्ट प्रॉब्ली मंडे के दिन अंबुजा सीमेंट के शेयर के अंदर तेजी होने का चांस है, ऊपर की तरफ लगभग तीन सौ नब्बे से लेके चार सौ तक इसका टारगेट जा सकता है। अब देखिए मार्केट में अगर अल्टीमेटली गिरावट हुआ या थोड़ा बहुत कमजोरी देखने को मिला वो अलग बात है, बट मोस्ट प्रॉब्ली चांस यही है कि लगभग चार सौ तक शेयर जा सकते हैं, ठीक है। बट इमीडिएटली बाई करने की जरूरत नहीं। Ambuja cement basically cement sector वैसे ही वॉलेटाइल सेक्टर। दूसरा आज के डेट पे अदानी ग्रुप की आ, मतलब यहाँ पे आ चुका है अदानी ग्रुप के अंदर, तो जिस वजह से और भी ज़्यादा यहाँ पे रिस्की बन चुका है। अदानी ग्रीन की बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्योंकि डाउनग्रेड किया, फिर से एएसएम लिस्ट की स्टेज वन से स्टेज टू में कर दिया। हो सकता है कि अदानी ग्रीन का शेयर जो कि लास्ट कुछ दिनों से खास करके देख लीजिए ट्वेंटी सेवन फरवरी से हमने देखा, देखिए शेयर के अंदर एकदम ट्रेंड रिवर्सल हुआ, सीधा सीधा शेयर देखिए नीचे जहाँ पे चार सौ बासठ में पहुँच गया था, वही देखिए लास्ट एक डेढ़ हफ्तों के भीतर भीतर ऑलमोस्ट सैंतालीस परसेंट का यहाँ पे रिकवर कर चुका है अपने आप को। यहाँ से फिर से हमें एक थोड़ा बहुत सेल ऑफ या सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो अदानी ग्रीन की बात करें तो लोअर साइड में देखिए यहाँ पे अपर सर्किट लोअर सर्किट में जब कोई शेयर चलता है यहाँ पे आप कोई पर्टिकुलर सपोर्ट लेवल या रेजिस्टेंस लेवल मेंशन नहीं कर सकते। तो क्लियर कट मैं बोलूँगा कि आज की डेट पे अगर आपके पास अदानी ग्रुप की शेयर है, बिना किसी डाउट के लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए। ये सारी चीज़ आगे भी चलता रहेगा, मैं आपको अपडेट टाइम टू टाइम देता जाऊँगा। बट यहाँ पे बाई करने का गलती भी मत करना, बस वेट एंड वॉच का स्ट्रेटेजी जो मैं एकदम पहले से बार बार बोल रहा था कि वेट एंड वॉच का स्ट्रेटेजी अपनाइए, आई थिंक वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए। और तीसरा शेयर अदानी टोटल गैस, यहाँ पे भी सेम टू सेम मैं आपको बोलूँगा, जैसे देखिए अदानी ग्रीन की तरह यहाँ पे भी सेम टू सेम रिकवर देखने को मिला, यहाँ पे भी बस आप वेट एंड वॉच का स्ट्रेटेजी अपनाइए। और उसके साथ साथ मैं सबको रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, आज रात में भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं उसके ऊपर अपडेट मैं आपको दे दूंगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।